नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, जैसा कि आपने बाहर थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि इस वीडियो में हम NRC 138 सोयाबीन के बारे में बात करने वाले हैं। इस समय पर अधिकतर किसान भाई सोयाबीन की वैरायटियों का बीज खरीदने में या फिर बीज की व्यवस्था करने में लगे हुए हैं, क्योंकि चाहे कोई सा भी किसान हो, अगर उस किसान के पास काफ़ी ज़्यादा ज़मीन है लेकिन वह किसान भाई अपनी ज़मीन में सही वैरायटी का चयन करके सही वैरायटी की खेती नहीं करता है तो उस किसान की जो पैदावार होती है आधी रह जाती है या फिर आधी से भी कम हो जाती है। तो हमें चाहे कोई सी भी फसल हो, हमें एक सही वैरायटी का चयन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज इस वीडियो में हम सोयाबीन की एक सबसे उन्नत किस्म के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है NRC 138। और पिछले एक दो सालों से यह वैरायटी किसानों के लिए काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा वैरायटी बन रही है, तो बहुत सारे किसान भाई इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं NRC 138 सोयाबीन की पूरी डिटेल। उससे पहले किसान भाइयों, आपको इस वीडियो को लाइक करना है और जिन किसान भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि आप NRC 138 सोयाबीन की वैरायटी का बीज कहां से खरीद सकते हैं। बात करते हैं NRC 138 सोयाबीन के बारे में। तो किसान भाइयों, NRC 138 यह वैरायटी मात्र 90 दिन में पककर तैयार हो जाती है। जी हाँ किसान भाइयों, मात्र 90 दिन में पककर तैयार होने वाली वैरायटी है NRC 138। इसको आप बीस चौंतीस की जगह पर भी लगा सकते हैं, जे एस पचानवे साठ की जगह पर भी लगा सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी की जो पौधे होते हैं उनकी जो हाइट होती है वो 60 से 70 सेंटीमीटर तक होती है। किसान भाइयों, अगर NRC 138 से सोयाबीन के बीजों को 100 बीजों को अगर तोला जाए तो उनका वजन 10 से 15 ग्राम निकल जाता है। इसकी फलियां चटकती नहीं है। आपने बहुत सारी वैरायटियाँ देखी होगी जिनमें फलियां चटकने की समस्या आ जाती है, लेकिन इस वैरायटी में ऐसी कोई भी समस्या नहीं देखी जाती है। किसान भाइयों, अगर आप NRC 138 सोयाबीन की खेती करते हैं तो आपको लगभग 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी मात्रा, बीज की मात्रा रखनी पड़ती है। इसके अलावा रोग प्रतिरोधक क्षमता के बारे में बात करें तो जो अन्य वैरायटियां हैं उनके मुकाबले इस वैरायटी में रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। जैसे कि पीला मोज़ेक वायरस, हम सभी जानते हैं सोयाबीन की अधिकतर वैरायटियां पीला मोज़ेक वायरस से ग्रसित हो जाती है, लेकिन इस वैरायटी में न के बराबर पीला मोज़ेक वायरस का अटैक होता है। मतलब हम यूँ कह सकते हैं कि इस वैरायटी में पीला मोज़ेक वायरस या फिर किसी अन्य रोग का अटैक नहीं होता है। किसान भाइयों, अगर आप इसकी उन्नत तरीके से खेती कर करते हैं तो आप एक बीघा से लगभग छः से आठ क्विंटल के बीच में इसकी पैदावार निकाल सकते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, और अगर आप इस वैरायटी को लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं। हर एक प्रकार की मिट्टी में इस वैरायटी की खेती की जा सकती है। और किसान भाइयों, बात कर लेते हैं अब इसका बीज मंगवाने की प्रोसेस के बारे में। तो अगर आप इस वैरायटी का बीज मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो आपको मोबाइल नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन नंबरों पर फ़ोन लगाकर आप इस वैरायटी का बीज आसानी के साथ में मंगवा सकते हैं। इनकी खुद की अपनी दुकान भी है जिसका नाम है श्री कृष्णा खाद बीज भंडार, जो कि नीमच जिले के सिंगोली तहसील में पड़ती है। तो आप यहाँ से इस वैरायटी का बीज मंगवा सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाई, वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद रहेगी आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।